hey guys welcome और welcome back to my youtube channel. तो गाइस आज की वीडियो में हम करने वाले हैं यूके ट्रिपल एस सी और Ukpsc से संबंधित आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए एक रिवीजन क्लास, जिसमें कि आज हमारी क्लास है सिक्स नंबर की। इससे पहले हमने पांच क्लासेस में से बहुत सारे सब्जेक्ट के जिसमें कि वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस थे उसमें से रिवीजन किया, एमसीक्यू के तौर पर भी किया और साथ ही नोट्स के तौर पर भी किया। तो आज की वीडियो में मैंने तैयार किए हैं ट्वेंटी एमसीक्यूज़ जो कि हिंदी से संबंधित हैं। तो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व। इसलिए यहाँ पर आपको कुछ अलग क्वेश्चन भी आज देखने के लिए मिलने वाले हैं। तो आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके यहाँ पर ट्वेंटी में से कितने क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल करेक्ट हुए। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। पहला प्रश्न हमारे पास है, ये हमारा वर्णमाला से है, तो इस तरह के तो जनरली आपको क्वेश्चन दिखते ही दिखते हैं। इसमें पूछा है क का उच्चारण स्थान क्या होगा। तो उच्चारण के स्थान पर क वर्ग जो होता है, क, ख, ग, घ, तो इस तरह से इस वर्ग को हम कंठ वर्ग कहते हैं, क्योंकि इनके उच्चारण के लिए आवाज़ जो होती है वो हमारे गले से निकलती है, कंठ से निकलती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कंठ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, क्वेश्चन नंबर टू में हमसे पूछा है हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है। तो देखिए स्वरों की संख्या पूछी है, तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी ग्यारह। तो हिंदी वर्णमाला के अंतर्गत स्वर आते हैं ग्यारह, इसको आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ-, पूछा है क, ग, ज, फ ध्वनियाँ किसकी हैं। ऑप्शंस में हमें दिया गया है संस्कृत, फारसी, अरबी, अंग्रेजी और दक्षिणी भाषा। तो इस तरह से आप सभी को पता ही होगा कि ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये जो ध्वनियाँ हैं वो फारसी, अरबी हैं। आप जहाँ पर भी देखते हो इस तरह से ज़ लिखा रहता है, जैसे कि आप ज़िंदगी होता है, जो ज़िंदगी में भी आपका इसी तरह से ज़ लगता है, तो इस तरह से होता है। तो ये आपकी फ़ारसी अरबी ध्वनियाँ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फोर्थ। अब इसमें हमसे पूछा है ऐ के उच्चारण स्थान का नाम बताइए। तो देखिए ऐ से ऐनक के उच्चारण स्थान को बताना है। जनरली हम लोग व्यंजनों के उच्चारण स्थान याद कर लेते हैं वर्गों के हिसाब से, जैसे क वर्ग हमारा कंठ से आता है, फिर उसके बाद चौ वर्ग आता है, फिर टौ वर्ग आता है। तो इस तरह से हम उनके उच्चारण स्थान याद कर लेते हैं व्यंजनों के। लेकिन स्वरों के भी अपने अपने उच्चारण स्थान होते हैं, तो उन्हीं में से हमसे पूछा है ऐ से ऐनक का उच्चारण स्थान क्या होगा।
तो देखिए इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट होगा, कंठ तालव्य। आई का जो उच्चारण है कंठ के साथ साथ तालव्य से भी होता है, गले से आवाज़ निकल निकलती है और जो जिह्वा होती है वो क्या होती है, हमारी मुंह के ऊपरी भाग पर टच होती है, इसलिए इसको कंठ तालव्य कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे पूछा है कौन ऊष्म व्यंजन नहीं है। तो देखिए श, श, ह, श और ह, इस तरह से ये तीनों जो श होते हैं वो क्या होते हैं, ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। लेकिन यहाँ पर जो गौ है वो ऊष्म व्यंजन नहीं है, तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला सवाल हमारे पास है संयुक्त व्यंजन ज्ञ बनता है। तो ज्ञ किन दो चीज़ों के मेल से, किन दो व्यंजन और स्वर के मेल से बनता है वो हमको बताना है। तो देखिए ज्ञ जो होता है संयुक्त व्यंजन है। इसी तरह से अक्ष, त्र और श्र ये भी संयुक्त व्यंजन है। तो हिंदी वर्णमाला के अंतर्गत चार व्यंजन ऐसे होते हैं जो कि संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। तो अभी हमें ज्ञ का बताना है, तो ज्ञ का क्या हो जाएगा, ज धन अयो। ठीक है, तो ज धन अयो जो हो जाएगा ज्ञ से, ये इनसे मिलकर ज्ञ बना है। उसी तरह से अक्षरों का भी पता होना चाहिए आपको, त्रो का भी पता होना चाहिए और श्रो का भी पता होना चाहिए। ठीक है, अक्षरों का किस तरह से होता है, क धन षटकोण वाला श। फिर उसके बाद श्र से श्रमिक वाले का क्या होगा, श, श यानी कि सलजम वाला श धन र। फिर उसके बाद कौन सा छूट रहा है हमारा, सब कुछ हो गया ना, त्र छूट रहा है, तो त्र में त धन र। तो इस तरह से ये चारों संयुक्त व्यंजन होते हैं और इनकी संधि पता होनी चाहिए आपको, ये किन दो स्वर और व्यंजन के मेल से बने होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में हमसे पूछा है शब्दकोश में कौन सा शब्द पहले आएगा। जैसे हम रीजनिंग के क्वेश्चन में करते हैं, अल्फ़ाबेट के हिसाब से हमें क्वेश्चन दिए रहते हैं, कोई भी वर्ड दिए रहते हैं जो सेम सेम स्पेलिंग से स्टार्ट होते हैं, हालांकि उनका एंड अलग लेटर से हो जाता है। तो उसी तरह से यहाँ पर हमें चार शब्द दिए हैं, हमें बताना है कि इन शब्दों में जो पहला शब्द होगा वर्णमाला के हिसाब से वो किस तरह से आएगा, यानी कि कौन सबसे पहले वर्णमाला में आ, आएगा वो हमें बताना है। तो देखिए आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, सभी का जो पहला और दूसरा वर्ण है वो क्या है, अ और सौ, यानी कि सेम वर्ण है, लेकिन उनके बाद बदल चुके हैं। जैसे कि यहाँ पर मौ लग गया है, यहाँ हो लग गया है, यहाँ भी मौ है और यहाँ नौ है। ठीक है, यहाँ नौ है। तो देखिए सबसे पहला जो है नौ आएगा वर्णमाला के हिसाब से, इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए असंज्ञक इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास है क्वेश्चन नंबर एट, किस क्रमांक में अंतःस्थ व्यंजन है।
तो देखिए, हिंदी वर्णमाला के अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से होते हैं? य, र, ल, व, ये चारों क्या है? अंतस्थ व्यंजन है। तो यहाँ पर य और व ऑप्शन बी में दिया गया है तो ये अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आएँगे तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व व्यंजन कैसा है? ऊष्म है, महाप्राण है, अंतस्थ है, अघोष है। तो अभी ऊपर वाले में हमने पढ़ लिया है अंतस्थ में य व आ रहा है तो वो किसके अंतर्गत आएगा? अंतस्थ व्यंजन की, ठीक है, अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आएगा। अब हमारे पास दसवां सवाल है, कौन सा स्वर नहीं है? तो देखिए स्वर कौन सा नहीं है पूछा है, तो त्र स्वर है, ए से एड़ी स्वर है और अंग अहो खाली जो है हमारा ये भी स्वर है, लेकिन यहाँ पर दिया गया है अक्षों, तो अक्षों से क्षत्रिय होता है, तो इस तरह से ये हमारा क्या हो जाता है, संयुक्त व्यंजन है ये, ठीक है। किस किस से मिलकर बना है अभी बताया मैंने, क और श से मिलकर बना है, षटकोण वाले श से। अब आते हैं हम अपने अगले सवाल में, ये हमारे टेंथ क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो गए हैं। तो देखिए यहाँ पर है हमारा सवाल नंबर ग्यारह, जिसमें हमसे पूछा है किस वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ तालु है। कंठ भी और तालु भी, यानी कि कंठ तालव भी एक तरह से ये उच्चारण स्थान है। तो हमारे पास कुछ स्वर हैं और कुछ व्यंजन हैं, जिनमें कि कंठ और तालव्य से अभी हमने इसके बारे में पहले क्वेश्चन में भी डिस्कस कर लिया है कि किस तरह से आई से ऐनक का उच्चारण करते वक्त हमारे कंठ और हमारी जीवा जो है मुंह के ऊपरी भाग को टच करती है, तो इस तरह से हमारा क्या हो जाएगा, आई का उच्चारण स्थान कंठ तालव्य हो जाएगा, ठीक है। तो स्वरों का भी उच्चारण स्थान आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें पूछा है डॉक्टर शब्द की अ ध्वनि किस भाषा से आई है। तो डॉक्टर के ऊपर जो ये डॉ के ऊपर ये लगा हुआ है, अ लगा हुआ है, तो इसकी जो ध्वनि है वो किस भाषा से ली गई है। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में दिए हैं फ्रेंच, जर्मन, रूसी और अंग्रेजी। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, अंग्रेजी भाषा से ये आया है डॉक्टर। उसी तरह से ऑस्कर में भी लगा रहता है ये ऑस्कर। तो ये हमारा अंग्रेजी भाषा के जितने भी शब्द होते हैं तो उनमें देखा जाता है, न कि ये हिंदी में देखा जाता है, लेकिन ये जो शब्द हैं वो अंग्रेजी भाषा से इनका प्रभाव हिंदी भाषा में आ गया है। तो आम बोलचाल की भाषा में हम अंग्रेजी के ही डायरेक्ट वर्ड हिंदी में यूज़ कर लेते हैं। तो ऐसे वर्ड को क्या कहते हैं, ऐसे ऐसे जो वर्ड होते हैं उनको हम आगत ध्वनि कहते हैं। आगत इस तरह से लिखा जाता है, तो ऐसे ही ध्वनियों को हम आगत ध्वनि कहते हैं, आगत शब्द कहते हैं। तो इसको भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, किसी वस्तु, व्यक्ति तथा स्थान के नाम को क्या कहते हैं। तो हम सभी लोग बचपन से ही इस बात को पढ़ते हुए जा आ रहे हैं। ये परिभाषा किसको याद नहीं होगी, संज्ञा को, ठीक है? किसी वस्तु, व्यक्ति अथवा स्थान के नाम को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, रिक्शा किस भाषा का शब्द है? रिक्शा किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन हमें दिए गए हैं, चीनी भाषा का, रूसी भाषा का, जापानी भाषा का या फिर जर्मनी भाषा का। तो देखिए, रिक्शा शब्द जो है वो जापान, जापानी भाषा से आया है, ठीक है, जापानी भाषा से आया है, याद रखना है। थोड़ा अलग आपको हिंदी का ये वर्ड लग रहा होगा रिक्शा, जो कि हम आम बोलचाल में यूज़ करते हैं, लेकिन ये हमारा जापान से आया हुआ वर्ड है, जिसकी स्पेलिंग किस तरह से होती है, रिक्शा होती है, ठीक है, इस तरह से इसकी स्पेलिंग होती है। तो ये हमारा हिंदी का वर्ड नहीं है। अब आते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में हमसे पूछा है, स्पर्श व्यंजन कौन सा है? इनमें से पूछा है स्पर्श व्यंजन कौन सा है, श, ल, ह या फिर छ से छाता, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी, छ से छाता, चौ छ, ये क्या है हमारे स्पर्श व्यंजन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, रंग शब्द से शब्द से क्रिया बनती है। तो रंग शब्द से क्या क्रिया बन सकती है? ऑप्शन देखिए, रंगीला, रंजना, रंगना या फिर रंग वाला। देखिए, क्रिया का मतलब होता है कार्य, तो रंग से हम क्या कार्य कर सकते हैं तो वो हमें बताना है। तो रंग से हम कर सकते हैं रंगना, यानी कि कहीं पर कलर करना को क्या बोलते हैं हम, रंगना। तो ऑप्शंस की हमारा करेक्ट हो जाएगा, तभी हमारा क्रिया में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो यहाँ पर हमसे पूछा है, बच्चे छत पर खेल रहे हैं, इस वाक्य में कारक कौन सा है? तो कारक आपने पढ़े होंगे, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान। तो इस तरह से हमें ऑप्शन में दिया है संप्रदान, करण, अपादान और अधिकरण। तो यहाँ पर देखिए कारक जो चिन्ह है पहले उस पर ध्यान देते हैं, पर यहाँ पर कारक चिन्ह है। तो देखिए मैं जहाँ पर भी आता है मैं और पर, तो ये दो कारक चिन्ह जहाँ पर आते हैं वहाँ पर अधिकरण कारक होता है, ठीक है। अधिकरण में आता है मैं और पर, तो इस तरह से ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, कौन सा शब्द सकर्मक क्रिया है? सकर्मक क्रिया वे क्रिया क्रियाएं होती हैं जिसमें जिन शब्दों से हमें पता चलता है कि कोई ना कोई कार्य हो रहा है, यानी कि जिन शब्दों के साथ कार्य जुड़ा होता है उनको सकर्मक क्रिया कहते हैं। तो अभी हमारे पास ऑप्शन है लिखना, हंसना, रोना और सोना। अब देखिए हंसना, रोना और सोना में कोई भी कार्य नहीं हो रहा है, अपितु जो लिखना शब्द है, लिखना शब्द में हमें समझ में आ रहा है कि हम कुछ ना कुछ राइट कर रहे हैं, लिख रहे हैं, तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए। तो सकर्मक क्रिया होगी लिखना। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जिसमें कि हमसे पूछा है जिस विकारी शब्द के प्रयोग से हम किसी वस्तु के विषय में कुछ विधान करते हैं उसे कहते हैं। तो देखिए ऐसा विकारी शब्द जिससे, जिस शब्द के प्रयोग से हम किसी वस्तु के बारे में कुछ बताते हैं, विधान करते हैं, तो उसे कहते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा क्रिया। अब आते हैं हम अप, अपने अगले क्वेश्चन पर, और जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जिसमें पूछा है कौन सा शब्द विशेषण नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, भयभीत भी एक प्रकार का विशेषण शब्द है, निर्भीक भी है और भीरू भी है, लेकिन ऑप्शन सी भय जो है वो विशेषण शब्द नहीं है, वो एक तरह का भाव है। ठीक है, तो भय एक तरह का भाव है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा भय। तो इस तरह से आज की वीडियो में हमने देख लिए ट्वेंटी क्वेश्चन जो कि हिंदी से लिए गए थे। मोस्ट क्वेश्चन इसमें वर्णमाला से आए थे, बाकी कुछ संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, इन सभी चीज़ों से लिए गए थे। तो आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। इसी तरह से हम हर वीडियो में किसी ना किसी सब्जेक्ट का रिवीजन करते रहेंगे, साथ ही अलग-अलग क्वेश्चंस को हम ध्यान में देंगे, तो इस तरह से हमारा रिवीजन अच्छे से होता रहेगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।